नमस्कार, मैं सोनिया भंडारी एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ आर्ट्स एंड वुड्स में। और आज हमारे साथ है कंपनी के डायरेक्टर मिस्टर आशीष मित्तल।
नमस्कार।
हेलो सर, कैसे हैं आप?
All well ma'am, thank you. आप कैसे हैं?
मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज हम बात करेंगे रीगल फर्नीचर के पिनाकल की, जो होता है round bed. तो सर मैं चाहती हूँ कि round bed के बारे में आप हमारे दर्शकों को कुछ बताएं।
मैडम समराइज तो आपने दो वर्ड्स में कर दिया, Regal Furniture और पिनाकल। देखिए round bed के बाद लग्जरी फर्नीचर में और कोई चीज़ नहीं होती।
हम्म।
और इस तरह के round bed जो आप देख रहे हैं, ये अपने आप में ही एक अमेजिंग चीज़ होती है। जहाँ भी किसी भी मास्टर बेडरूम में जब round bed डल जाता है तो पूरे घर का मेन अट्रैक्शन पॉइंट होता है, क्योंकि round bed एक तो कॉमन आइटम नहीं है, हर कोई यूज़ नहीं करता।
यस सर। हम्म।
और round bed का जो अपना ओवरऑल लुक होता है वो इतना खूबसूरत होता है, अगर इस तरह का कुछ बना हुआ हो तो वो अपने आप में ही शोभा बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है किसी भी घर की।
बढ़ा देता है। हम किसी भी फर्नीचर के बारे में बात करें तो सबसे पहली चीज आती है उसका साइज। तो इसके साइज के बारे में हमें थोड़ा सा बताएं।
जी। देखिए मैम, ये आठ फीट डाया है, eight feet dia mattress area.
Okay, okay,
तो इनसाइड जो उसमें मैट्रेस लगेगा वो एट फीट का लगेगा और आउटसाइड उसके बाद लगभग सिक्स सिक्स इंचेस ये बाहर निकलता है, तो नाइन फीट का आपको एरिया चाहिए राउंड इस बेड को डालने के लिए।
डायमीटर, round, okay,
और साइड टेबल्स इसमें एडिशनल है ट्वेंटी फोर इंचेस की बाहर निकली हुई, तो दो फीट और ऐड हो जाएगा, थोड़ा थोड़ा गैप भी रखें तो nine plus four plus one, तो इतना एरिया आपको इसके लिए चाहिए बैक पे।
okay, hmm, hmm, जी,
बाकी फ्रंट पे तो आपके पास पूरा ओपन है ही।
ओपन है, राइट सर।
बैक की हाइट किसी भी round bed में हाई होती है, क्योंकि यही मेजर इसका अट्रैक्शन होता है, जो बैक का लुक होता है।
हम्म,
अगर इसको हम थोड़ा छोटा कर देंगे तो वो लुक शायद कैप्चर ना हो पाए, क्योंकि बेसिक है ग्रैंड और ये ग्रैंड यूनिट है, तो ग्रैंड में साइज भी अच्छे हैवी बड़े साइज होते हैं।
कैप्चर नहीं होगा। यस सर।
थर्ड थिंग है इसमें इसकी कार्विंग। इसकी कार्विंग काफी डीप होती है। अगर आप देखेंगे यहाँ पर, तो यहाँ से आप देखिए, यहाँ एरिया से मैं अपना हाथ यहाँ पर दिखा रहा हूँ, मेरा पूरा हाथ इसके अंदर चला गया देखिए।
हम्म, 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 राइट,
तो कुछ जगह पर ये सेवन एट इंचेस तक थिक कार्विंग है और बेस वुड दो इंच की यूज करके उसके ऊपर प्रेसिंग होती है और इतनी खूबसूरत कार्विंग लोकल आर्टिसन के द्वारा बनाई गई, अपने आप में अमेजिंग आर्ट है।
हम्म, हम्म, यही सर मैं कहना चाहूँगी, this is looking really really amazing.
Really round bed के अंदर हमारे पास और भी डिजाइन हैं और सब डिजाइन अपने आप में अपने आप में बहुत ही खूबसूरत हैं। दो डिजाइन हमारे पास शायद यहाँ भी रखे हैं।
सो सर, जैसे आपने इसका साइज का हमें बताया, तो जो हमारे नॉर्मल बेड होते हैं रेक्टेंगुलर बेड, जिसमें हमारे पास स्टोरेज होता है, जनरली हम स्टोरेज बनवाते हैं, तो क्या हम इसमें स्टोरेज बनवा सकते हैं?
जी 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 हाँ जी हाँ जी हाँ मैडम, इसमें भी स्टोरेज है, आप इसे खोल के देखिए, हाइड्रोलिक स्टोरेज है।
क्या ये
जी
हाइड्रोलिक स्टोरेज ही है?
Oh it's it's amazing.
Hydraulic storage, अगर आपको स्टोरेज नहीं चाहिए तो स्टोरेज हम अवॉइड भी कर देते हैं। ये बेसिकली डिपेंड करता है मैट्रेस पे, बहुत easy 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 closing easy opening होती है।
हम्म।
ये डिपेंड करता है मेनली मैट्रेस पे, आप मैट्रेस कितना ऊंचा यूज कर रहे हैं।
मैट्रेस पे।
अगर आपका मैट्रेस काफी थिक है तो फिर स्टोरेज इरेलीवेंट हो जाती है।
हम्म, क्योंकि फिर उतनी स्टोरेज का कोई यूज़ नहीं होगा।
हम्म, जी, तो पाँच छः इंच आठ इंच तक अगर आपका मैट्रेस है तो स्टोरेज इज गुड इनफ.
जैसे कि सर हमारे पास बहुत वैरायटी है फर्नीचर की, चाहे वो सोफा हो, डाइनिंग हो, बेड हो, कुछ भी हो, सब में बहुत ज़्यादा वैरायटीज है।
जी जी
तो आप क्या सजेस्ट करते हैं हमारे व्यूअर्स को, हमारे क्लाइंट्स को कि वो उनको चूज़ करने में ईजी हो, क्योंकि जब इतनी वैरायटी होती है तो चूज़ करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है।
जी जी, कंफ्यूजन होती है, ज़्यादा वैरायटी हमेशा कंफ्यूज करती है।
हाँ जी। हम्म।
देखिए, ये वैरायटी पहला पहली बात तो ये वैरायटी बनी कैसे?
हम्म।
इतनी वैरायटी बनी है क्योंकि लोगों ने हमें ऑर्डर्स दिए हैं और सबसे बड़ी बात कस्टम ऑर्डर्स दिए हैं, लोगों ने अपनी पसंद का सामान बनवाया है।
हम्म।
तो जब भी पसंद चेंज होती है, कुछ अलग बनता है, तो वैरायटी बन जाती है। लेकिन चूज करने के लिए अगर हम ईजी प्रोसेस की बात करें तो उसका बहुत सिंपल एग्जांपल होता है कि और लोगों ने क्या लिया है।
हम्म।
तो हमारी वेबसाइट पे एक सेक्शन है टेस्टिमोनियल्स का, अगर आप विजिट करेंगे तो आपको वहां पर थाउजेंड्स ऑफ फोटोग्राफ्स मिलेंगी जो डिफरेंट क्लाइंट्स के घर की हैं।
जो लोगों के घर की हैं, जिन्होंने ऑर्डर किया है हमसे।
जी, ऑर्डर किया है, वहां पहुंचा सामान, वो खुश हुए, सामान लगाया और हमें फोटो भेजी। अब उसका फायदा क्या होगा कि देखिए, हर घर का एक अपना इंटीरियर होता है।
हम्म।
मान लीजिए मेरे घर के अंदर वुडन फ्लोरिंग है और वॉल लाइट कलर की है, या मैंने टॉप पर सीलिंग पर गोल्ड वर्क कराया हुआ है, तो उसके अंदर वो पर्टिकुलर आइटम अच्छी लगेगी नहीं लगेगी, कौन सा कलर अच्छा लगेगा, फैब्रिक कौन सा अच्छा लगेगा, इसके लिए मुझे रेफरेंस पॉइंट अगर मिल जाए तो नथिंग लाइक it.
हम्म। यस।
होता क्या है कि एक छोटा एग्जांपल देता हूँ कि हम जब रेस्टोरेंट आते हैं खाना खाने के लिए, तो विलिंगली या अनविलिंगली हम और लोगों ने क्या ऑर्डर किया है हम देख लेते हैं, तो उससे भी एक आइडिया जाता है कि कौन सी डिश कैसी लग रही है।
हम्म। राइट, आइडिया मिल जाता है कि क्या चीज़ ज़्यादा हाँ, यस।
जी, तो फर्नीचर में भी ऐसा ही होता है। अगर आपके पास रेफरेंस पॉइंट, इतना बड़ा रेफरेंस पॉइंट है, तो किसी ना किसी क्लाइंट के घर की फोटो आपके घर से मैच करेगी और उससे बहुत आसान होता है ये रिलेट करना कि ये आइटम मेरे घर में भी अच्छी लगेगी या मुझे भी अच्छी लग रही है या नहीं लग रही है। तो टेस्टिमोनियल सेक्शन चेक कीजिए, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा रेफरेंस पॉइंट है। आप कुछ भी लेना चाहते हो, अगर आप हमारा फर्नीचर भी नहीं लेना चाहते, अगर आप प्लेन फर्नीचर देख रहे हैं या कुछ भी आप देख रहे हैं, तो इससे आपको बहुत अच्छा गाइड मिल जाएगा कि किस घर में किस तरह का आइटम अच्छा लग रहा है, कौन सा कलर, कौन सा फैब्रिक, कौन सा डिजाइन, कौन सा सेटअप कैसा लग रहा है, तो आपको बहुत अच्छा लगेगा ये यूज करने में।
तो जैसे कि हमें सर ने बताया कि टेस्टिमोनियल्स हमें बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं चूज़ करने में कि हमें क्या लेना चाहिए फर्नीचर में और क्या नहीं। सर अगर मैं कहूँ कि एक वर्ड में आर्टसन को डिफाइन कीजिए तो आप कैसे करेंगे?
मैडम वो वर्ड होगा देसी, हम देसी लोग हैं।
देसी।
जी, छोटे शहर में हैं, देसी लोग हैं और सबसे बड़ी बात लोकल काम है।
लोकल काम।
ओडीओपी की बात करें या मेक इन इंडिया की बात करें, हम एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल हैं इसके अंदर, क्योंकि लोकल आर्ट लोकल लोगों द्वारा, वो ओडीओपी है वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, एक बहुत बड़ी स्कीम है यूपी गवर्नमेंट की, योगी जी महाराज ने स्टार्ट की थी और बहुत ही पॉपुलर भी है। तो हमारे शहर की वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट है हैंडीक्राफ्ट्स, हैंडीक्राफ्ट फर्नीचर जो हमारी आइटम है। और जब देसी लोग काम करते हैं तो हमारा जो पैशन है, जो हमारी आर्ट है और जो हमारा काम करने का तरीका है, वो हमारी हर चीज़ में दिखाई देता है।
और सर कितने सालों से ये चलता आ रहा है?
जी बिल्कुल लोकल आर्ट है और बहुत पुरानी आर्ट है और इस आर्ट को रिवैम्प किया है Aarsun ने। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, कुछ कुछ दिन पहले क्लाइंट आए थे, उनका कहना था कि कुछ साल पहले तक मार्केट में सिर्फ प्लेन फर्नीचर नज़र आता था हर जगह, चाहे कितनी बड़ी मार्केट हो।
हम्म हम्म हम्म। राइट सर।
कीर्ति नगर एशिया की सबसे बड़ी मार्केट है फर्नीचर की, सब जानते हैं।
हम्म।
वहाँ भी मोस्टली प्लेन फर्नीचर और फुल कुशन फर्नीचर का ट्रेंड था।
हम्म।
लेकिन अगर आप इस टाइम पूरे इंडिया में किसी भी शोरूम में जाएंगे, आपको कार्विंग का सामान मिल जाएगा।
फर्नीचर मिलेगा।
तो Aarsun ने बहुत मेहनत की है पिछले चार पाँच साल में इस आर्ट को वापस रिवाइव करने में, और आज सब कार्विंग का फर्नीचर कहीं ना कहीं अपने लेवल पर जितना कर सकते हैं बेच रहे हैं। तो देसी लोगों की आर्ट प्रमोट हो रही है, इससे बेटर क्या है।
बिल्कुल सर, बिल्कुल। तो जैसे कि सर ने हमें बताया, देसी लोगों द्वारा बनाया गया फर्नीचर है और हमने इस फर्नीचर को ग्लोबली डिलीवर किया है, इंडिया में भी, इंडिया के बाहर भी, और हमें इसमें आपकी हेल्प चाहिए हमारे आर्ट को और ज़्यादा प्रमोट करने के लिए। एक छोटा सा लाइक, एक छोटा सा शेयर हमें बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। धन्यवाद।
Thank you.